तो पेनी शेयर में कुछ ऐसा हो सकता है क्या कि कभी आप फंसे ना? जैसे कि evexia lifecare एक ऐसा शेयर है जिसमें बहुत सारे लोगों का पैसा फंस गया है, बहुत बुरी तरीके से ट्रैप्ड हो गए हैं। सो कंपनी बहुत छोटी है, पेनी शेयर है, कई बार हम इसके ऊपर वीडियो बना चुके हैं, ठीक है, तो हम ज़्यादा अंदर नहीं बताएंगे इसके। हम फिलहाल इसकी ये बात करेंगे कि क्या ऐसे कौन से वो तरीके हैं जिनसे आप कभी भी किसी भी शेयर में, मैं 100% गारंटी तो नहीं दे सकता, लेकिन हाँ 99% मैं बोल सकता हूं कि आप कभी भी पेनी शेयर में फंसोगे नहीं। ऐसी वो कौन सी चीज़ आपको फॉलो करनी है, कौन से रूल्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं, फॉलो करने हैं। सो इस वीडियो में हम इसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। सो, जो लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को विजिट कर रहे हैं, चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। दोस्तों मेरे वीडियोज़ में अगर आपको कोई कमी लगती है, कुछ भी कमी, एनीवे कुछ भी, आप कमेंट्स करके मुझे बता सकते हो, I never mind, क्योंकि मैं समझता हूं कि कोई भी इंसान पूरा नहीं होता, हर इंसान हमेशा सीखता रहता है और यही प्रकृति का नियम है कि हर आदमी सीखता रहेगा तो आगे बढ़ता रहेगा। सो आप भी लर्निंग करो और मैं भी लर्निंग कर, लर्निंग करूंगा आपसे। हो सकता है कुछ चीज़ें मुझे ना पता हो जो आप मुझे बता सको। सो आप कमेंट्स करते हो अच्छा लगता है, कुछ भी हो लेकिन कमेंट्स करके बताया करो। सो लेट्स बिगिन दोस्तों। यहाँ पर हम देखेंगे ये evexia lifecare कंपनी जो है इसकी सेल्स तो हो रही है लेकिन अभी ये नेट प्रॉफिट कमा के नहीं दे पा रही है ज़्यादा, क्योंकि छोटी कंपनियां और पेनी शेयर है, पेनी शेयर है तो इसलिए पेनी शेयर के ज़्यादा फंडामेंटल्स स्ट्रांग होते नहीं है। सो हम फिलहाल अभी चार्ट को लेकर ही एनालिसिस करेंगे। दोस्तों शेयर मार्केट से कुछ लोग ऐसे होते हैं जो केवल चार्ट को लेकर ही करोड़ों रुपए बना के निकल जाते हैं, ठीक है। तो आप अगर किसी एक चीज़ में माहिर हो गए तो उसी से पैसा बना लोगे। ऐसा नहीं है कि आपसे इंडिकेटर यूज़ करना आना चाहिए या फिर सारे तरीके के चार्ट पढ़ना आना चाहिए। जो चीज़ आपकी समझ में आ गई आप उसी से पैसा बना लोगे और फंसोगे नहीं। जिस दिन आपका प्रॉफिट ज़्यादा होने लगा और लॉस कम होने लगा, उस दिन आप ये समझो कि शेयर मार्केट में सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन होता क्या है, इसका विपरीत होता है। होता क्या है इसका, इसका विपरीत होता है कि प्रॉफिट आप कम कर पाते हो और लॉस ज़्यादा होता है, लॉस हो जाता है ज़्यादा। तो एक्चुअली होता क्या है कि जो मान लीजिए आपने 20-25 हज़ार रुपये जो कमाए उससे ज़्यादा आपने लॉस कर लिया, तो वहीं पर आपका पैसा फंसा रहता है और आप उसी में लगे रहते हो कि काश हमारा ये जो लॉस हुआ है वो रिकवर हो जाए और रिकवर हो जाए, और आप किसी ऐसे शेयर में फंस जाते हो जिसमें आप निकल नहीं पाते हो, ना आपका प्रॉफिट रिकवर हो पाता है।
सो यहाँ पर आप देख सकते हो ये कंपनी जो है evexia lifecare ने फाइव ईयर का मैंने चार्ट देर खोल रखा है। यहाँ पे पाँच साल में इस कंपनी ने पैसे को लगभग पाँच गुना आप बोल सकते हो कर रखा था, ठीक है। अब यहाँ पर इस जगह के बाद इस कंपनी ने उसी पैसे को 84% के नीचे लाके पटक दिया। अब ये है मेन चीज़, यहाँ पर यहाँ से देखो मेन चीज़ स्टार्ट होने वाली है कि किस तरीके आप ऐसी चीज़ों से बच सकते हो। सो अभी स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, नहीं तो आप बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मिस कर सकते हो। नंबर एक, मैं चार वो चीज़ें बताऊंगा जिनसे आप कभी ट्रैप्ड नहीं होंगे, फंस नहीं सकते, ठीक है। सो इसी चीज़ से तो हमें बचना है, बाकी तो पैसा तो बन ही जाएगा, आपको इन्हीं चीज़ों से बचना है। सो नंबर एक बात याद रखना हमेशा, अगर कोई शेयर ऊपर भाग रहा है तो आपको उसको भागते हुए शेयर को पकड़ना नहीं है, ठीक है। अगर कोई शेयर ऊपर जा रहा है बहुत तेजी से तो आपको उसको भागते हुए शेयर को नहीं पकड़ना है, एक नंबर। और सेकंड पर अगर हम बात करते हैं तो अगर कोई शेयर ऊपर गया और वहां पर वो कंसोलिडेटेड फिगर में है, थोड़ा सा गिरा फिर ऊपर, थोड़ा सा गिरा फिर ऊपर, उसी जगह पे मतलब ऊपर गया मान लीजिए, थोड़ा सा वहां पर गिरता है, तो आपको, आपको ऐसा ही लगना कि यहाँ पर इसने बाय करने का मौका दिया है, आप वहां पर उसको बाय नहीं करोगे, ठीक है। ये मैं ज़्यादातर बात स्पेशली पेनी शेयर की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। दो हो गया। नंबर थ्री, अगर वो शेयर ऊपर जाने के बाद थोड़ा सा रुकता है, थोड़ा सा रुकता है और इसके बाद वो शेयर नीचे आने लगता है इस तरीके से, मतलब थोड़ा सा ऊपर जाता है फिर नीचे फिर नीचे, तो आपको उस पीरियड में भी नहीं उसमें एंट्री मारनी है, तब भी बाय नहीं करना है आपको, ठीक है। थ्री हो गया। और फोर मैं आपको बताऊंगा, जब तक ये शेयर जो है इस तरीके से, मतलब ऐसे मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे, जब तक ये शेयर जो है इस चाल से निकल के बाहर नहीं आया था, मतलब इस तरीके से एक साइड में नहीं चलता, तब भी आपको एंट्री नहीं करनी है। आपको फिर क्या करना है, ये शेयर जो है साइड में चलेगा, इस तरीके से साइड में चलेगा, ठीक है, इस तरीके से साइड में। और इसके बाद अगर ये थोड़ा हाई जाता है, मतलब मान लीजिए छः महीने या साल भर या दो साल तीन साल ये ऐसे चल रहा है साइड में, ठीक है, और इसके बाद, इसके बाद ये हाई लगाता है, आपको लगता है कि ये तीन साल का, एक साल का, छः महीने का ब्रेकआउट देने वाला है, उसके बाद आपको एंट्री मारनी है, उसके बाद आपको एंट्री मारनी है। ब्रेकआउट देने वाला हो तब उस जगह पर वो ना तो हाइपर होगा, ना ओवरबॉट जोन में होगा, ठीक है, ना कंसोलिडेटेड फिगर में होगा, वहां से उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं ऊपर जाने के।
ये चार हो गए। पांचवा मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, कभी भी शेयर को हाइपर बाय नहीं करना है। मान लीजिए ये शेयर जो है उतना ऊपर गया था, यहाँ पे, यहाँ पर वैसे तो वो दूसरे या तीसरे नंबर में आ गया। मैं आपको बता दूं यहाँ पर आपको कभी भी बाय नहीं करना है, इसको गिरने का मौका जरूर देना है, क्योंकि वो शेयर गिरेगा जरूर, जो कि आपके सामने है। तो आपके समझ में आ गई होगी, शेयर कभी भी ऊपर जा रहा हो उसको भागते हुए शेयर को नहीं पकड़ना है। जब सबसे हाईएस्ट पॉइंट पर हो शेयर, सबसे हाईएस्ट पॉइंट पर, वहाँ पर भी आपको बाय नहीं करना है। जब शेयर लोअर एंड लो लगा रहा है वहाँ पर भी बाय नहीं करना है। जब शेयर कंसोलिडेटेड फिगर में चल रहा है वहाँ पर भी बाय नहीं करना है, क्योंकि वहाँ पर आप बाय कर भी लोगे। मान लीजिए मैं आपको बता दूं, जब कोई शेयर यहाँ से कंसोलिडेटेड फिगर में ऐसे चल रहा है एक ही साइड में, मान लीजिए एक साल तक ये ऐसे चला और आपने यहाँ पर बाय कर लिया, तो छः महीने तक आपका पैसा ब्लॉक ही रह गया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। जब ये शेयर ब्रेकआउट देता है, यहाँ से छः महीने का ब्रेकआउट दे रहा है या साल भर का ब्रेकआउट दे रहा है, तब बाय करो ना उसको, तो आपका पैसा ब्लॉक नहीं होगा, क्योंकि छः महीने पहले आपने बाय कर लिया तब भी तो पैसा ब्लॉक ही है, वहाँ की वहीं है, ठीक है। तो वहाँ पर भी आपको बाय नहीं करना है। उसके उससे पहले आप कोई और शेयर देखो, वहाँ पर रिटर्न मिलता है तो वहाँ से निकाल लो, ठीक है। तो I hope कि मैंने अपने लेवल पर अच्छे से समझाया होगा और आपकी समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आपके एक चैनल से मुझे बहुत मोट सॉरी सब्सक्राइबर से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और उसका वेट रहेगा मुझे। So thanks for watching, subscribe now, comment करके बताइएगा किसके पास कितने शेयर हैं।